युग परिवर्तन दा महत्तपुर्ण उदेश पूरण करन दे लई नारी नू जागरुक करना चाहिदा है, उसे नू अग्येवदाउना चाहिदा है, अते विश्वांती दे लई मुनासिव वातावरण बनाऊंदी उसे तो बेंती करनी चाहिदी है, नारी दा सम्मान अते पूजा कित्ते भिना साड़ा कल्यान नहीं हो सकदा, पंडितार्य, पुस्तक दा नाम प्रबुद नारिया अग्यान, पुस्तक दी जानकारी, नारी जागरं दी जरूरत, नारी दी अपनी गरिमा है, उपुरश दी जननी है, असी परमेश्वर तो बाद, आज सब तो ज़ जनता दी देवी है, वो पुरश दी निर्माता है, किसे वी राष्ट दा उठ्थान, नारी जाती दे उठ्थान तो ही हुंदा है, वर्तमान समाज विच फैलियां कुरीतिया नो दूर करन ली, नारी दे सहयोग दी जरूरत महसूस किती जा रही है, नारी समाजिक जिमेवा यांदे बोज नू टोन दी है, कारिगर वांग और संतान नू संसकारी बनाउंदी है, मा, पत्नी, पैन, ती दे रूप विच प्यार, समर्पन, त्याग, प्यार दिन दी है, तो हड़े सामने पेश है पुस्तक, जो कहन दी है कि 21 सदी नारी सदी है, इस समें पुनर जागर दी दिशा विच नारी नू बड़ी महत्त पूरण पूमी का निभाउनी है, ए गाल नू मन ना ही पवेगा, हुन नारी दी 22 समर्थावा नू कसोटी ते परखे जानदा समा आ गया है, इस कसोटी ते नारी खरी उत्रेगी, पावे उस नू इस दोहरी मेहनत क्यों ना करनी पुष्टक दे कुझ महत्त पूरण बिंदू, नारी उन्नती दी जा गिरावट ते ही, राष्टर दी उन्नती गिरावट तै है, नारी देवता दी प्रतक दिखाई देन वाली मूरत है, नारी दी आपनी विशेश्ता है, विशव परिवर्तन दा आदार नारी है, जो काम पूरश्ची करदा है, नारी उसनू सहज, प्यार अते निमरता पूरण पूरा कर लें दी है, आज अपने देश विश अंगिनत समस्यावाँ पैर पैरते छाईया हन, उनना नू सुलजाउन लई देश दी नारियां महत्त पूरण योगदान पा सक दिया हन, गांदी जी न क्या है, नारी अते नारविच चरित्तर दी दिश नारी दा स्थान उच है, क्योंकि आज जवी ओ त्याग, तपस्या, निमरता, श्रद्धा अते ग्यान दी मूरत है, नारी दी बजाए उस दा ग्यान बहुत उच है, पर उस दी कुदर्ती सूजबूज पूरश दे ग्यान नालो ज्यादा सिध होई है, राम तो पहला सीता, अते क्रिशन तो पहला रादा नामदा जिकर और दी ताकत नू दर्शामदा है, पूस्तक दे कुझ अंश, नारी नू लंबे समे तक बंदना विजकड़े रहन कारण पैदा होए अपने पिछडे पान्तों मुक्ती पाके अपनी योग्यता अर्ते समर्था नू विक्सत करना होवेगा, अते नवे निर्बान दी पूमी का निबाउन विच भी अग्ये वदना होवेगा, अपने विकास देलेई, खुद अपने आपतों संघर्ष करना होवेगा, जा रा विच रुकावट पाउन वाली परिवार, अते समाज विच फैलिया कुरीतिया तो निपटना पवेगा, ए साब मुश्किल जरूर है, पर नारी इसनू जरूर पूरा कर लवेगी, महाकाल ने नारी नू जो कम सोंपया है, उसनू अपनी जनम जाद दैविश दैविश शक्तिया दे सहारे, निश्चित रूप तो वो केवल पूरुष दी अर्दांगिनी ही नहीं, आंगवी है, समाज दे उत्थान पतन विच उस दी बराबर दी पुमी का है, जेकर समाज नू उन्नरशील बनावना है, ता नारी नू पूरुष दे बराबर सिख्यत अते प्रबुद बनावनाना होवेगा, विचाशील ज्यानी, सासी, आतम बलतो संपन महला, परिवार समाज विच अपनी जिम्मेवारियानू चंगी तरहाने बाउंदे योग होवेगी, नारी परिवार दी सुत्र संचाली का है, माता, पत्रनी, पैन, ती दे रूप विच उकार दी लक्षमी समाज नू नर्थ रतन दिन दी ह समाज नू स्वर्ग बनाउना नारी दे हत्विच है, शिष्टी ईश्वर ने बनाई है, पर नारी परिवार नू स्वर्ग बनाउंदी है, अते देव मानव अपने पेट तो पैदा कर दी है, नारी परमातमा दी सर्वुच कला है, उजदी अ विशेशतावा दी गिंती कित जावे ता मानव जगत उस दी मेहर तो दब जावेगा। त्याग, प्रेम, स्ने, सम्मान, सहयोग, सहन शील ता नारी विच नर तो जादा है। स्वार्थ अते आतम निर्बर्ता, लड़का लड़की एक समान, पर्दा प्रथा एक कूप रथा, सादगी तो व्या अते दहेज अनमूर्लन, प्रोड पाटशाला, नारी, दैवी मूर्तिमान मूरत है।